So hello guys this is your boy Bhavuk and you are watching daydreamerbhavuk my channel और आज की जो वीडियो रहने वाली है, बताने वाला हूँ उसमें अगर आप न्यू कमर हो CANADA में आ रहे हो तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है क्या क्या चीज़ें आपने करनी है यहाँ पे आके क्या क्या चीज़ें आपको पहले से ही करके आनी है इंडिया से, और क्या क्या चीज़ें सोच के आनी है कि हाँ ऐसा ही है CANADA और ऐसा ही आपको रहना पड़ेगा। तो चलते हैं बिना किसी देरी के वीडियो की तरफ। मैं कुछ डराने की कोशिश नहीं करूंगा आपको, लेकिन सच्चाई है वही बताऊंगा। और ये चीज़ें सब फेस करते हैं, मैंने भी फेस की हैं, आप भी फेस कर सकते हो। आ, मैंने अपने एक्सपीरियंस से मैं बताऊंगा अपनी चीज़ें। आप शायद अलग सिचुएशन में रह रहे हो तो आपको वो चीज़ें शायद फेस ना हो, लेकिन 90% वो चीज़ें फेस होती हैं। सो, चलते हैं बिना किसी देरी के वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ डूज एंड डोंट्स। जो भी आपने प्लानिंग करनी है वो पहले से ही करके आनी है। If you want to have any accommodation over है तो आपको पहले से करके आनी है। अगर आपका कोई भी रिश्तेदार है, कोई भाई बंधु है, कोई सहेली है, कोई पार्टनर है, तो अच्छी बात है, आप उसके भरोसे पे आ सकते हो। एंड अगर वो पूरे भरोसे पे आपको रख सकता है तो you are welcome over है इन CANADA. तो आप बिना किसी टेंशन के आ सकते हो। वो लेने आ जाएंगे आपको, छोड़ने आ जाएंगे, कुछ भी कर लेंगे, सपोर्ट करेंगे। That's good, that's way better than anything else. लेकिन अगर आपका कोई भी नहीं है यहाँ पे, मतलब कोई भी रिश्तेदार नहीं है, कोई भी दोस्त नहीं है, कोई भी सहेली नहीं है, कोई भी कोई भी नहीं है, मतलब नॉन भी नहीं है, तो आपको पहले से ही अपनी अकोमोडेशन का देख के आना पड़ेगा। फेसबुक पे ग्रुप्स हैं, सोशल मीडिया पे ग्रुप्स होते हैं काफी सारे, जहां भी आप अपने सिटी में जा रहे हो उस सिटी का डाल के आप देख सकते हो। रूम रेंटल्स देख सकते हो मार्केट प्लेस पे, फेसबुक मार्केट प्लेस पे बहुत से रूम्स होते हैं, कम्युनिटी पेजेस होते हैं, ग्रुप्स होते हैं, उनमें काफी सारे स्टूडेंट्स होते हैं। आप जिस कॉलेज में आ रहे हो उस कॉलेज में काफी सारे स्टूडेंट्स होते हैं। एंड कॉलेजेस भी प्रोवाइड करते हैं on campus hostels and all those things for international students, ताकि आप अपने you know community के लोगों से मिल पाओ और उनके साथ गैदर होके एक अच्छा सा अपना you know network बना पाओ और उनके साथ भी रह पाओ। तो आपको ये सब खुद से देखना पड़ेगा, खुद से करना पड़ेगा। Do your own thing, ये यहाँ का you know फंडा है। आपको चीजें अपनी खुद ही करनी पड़ेंगी। आप हेजिटेशन में नहीं रह सकते कि हाँ आप किसी और पे डिपेंडेंट होके भी नहीं रह सकते। मैं रहा था और दिक्कत होती है बहुत, आपको नहीं रहना है, अपने आप अपने ऊपर पे भरोसा रखना है और डिपेंडेंट किसी पे भी नहीं होना। डिपेंडेंट हो गए तो आप मार खाओगे भाई। एक्सपेक्टेशंस ऑलवेज हर्ट करती हैं एंड जो नेक्स्ट बात है वो है अकोमोडेशन की मैंने बात कर दी। जैसे आप एयरपोर्ट पे पहुँच गए हो, अगर आपको लेने वाला है कोई तो इट्स वेल एंड गुड, अगर आपको लेने वाला नहीं है कोई तो राइड चलती है हमारे यहाँ पे, मतलब CANADA में या किसी भी कंट्री में राइड चलती हैं, तो आप डाल सकते हो किसी भी फेसबुक कम्युनिटी पेज पे ride share from you know airport to Toronto, और जो भी जिस भी सिटी में आपने जाना है। अगर आपको मिल जाती है तो इट्स वेल एंड गुड, नहीं तो यहाँ पे उबर और लिफ्ट चलता है, उसमें आप वो थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, शुरू में आप आओगे you know एक सॉर्टेड सी चीज रहेगी तो आपको अच्छा रहेगा, आपको you know हसल नहीं करना पड़ेगा किसी भी चीज के लिए, सफर नहीं करना पड़ेगा, तो आपका मूड you know थोड़ा ठीक रहेगा, आप कॉन्फिडेंट रहोगे अपने आप में, चाहे थोड़े ज्यादा पैसे लग जाएँगे लेकिन आप कॉन्फिडेंट रहोगे और you know आगे भी अच्छी चीजें रहेंगी, मूड अच्छा रहेगा तो चीजें भी अच्छी रहेंगी, बिहेवियर भी अच्छा रहेगा लोगों का। इसके बाद मैं बता देता हूँ आपको यहाँ पे आके क्या करना है। सबसे पहले तो आपको सिम कार्ड लेना है यहाँ पे आके, because if you will not have any number तो आपको लोग कनेक्ट कैसे करेंगे। मतलब आप नेटवर्क बनाते हो, आप क्या कहोगे मेरे को कैसे कनेक्ट करो फेसबुक इंस्टाग्राम से, वो तो भाई बहुत पीछे रह जाता है। यहाँ पे लोग कॉल्स ही करते हैं, मतलब ज्यादातर मैसेजेस, कई लोग बिजी होते हैं किसी काम में, तो आपको नंबर लेना ही पड़ेगा। उसके बाद आपको अपना लेना है सर्विस CANADA से सिन नंबर। सिन नंबर वो नंबर होता है जिसपे आपके सारे वर्किंग आवर्स चढ़ते हैं। जैसे आप 20 hours, if you are an student तो आप 20 आवर्स पार्ट टाइम वर्क कर सकते हो इन अ वीक, तो आपके आवर्स चढ़ते हैं, बाकी आप काम नहीं कर सकते, आप लीगली ही काम कर सकते हो। और अगर आप ज्यादा काम करोगे तो वो इलीगल माना जाएगा। अगर आप कैश पे काम कर सकते हो तो वो इलीगल माना जाता है भाई, लीगल नहीं माना जाता वो। सिर्फ आप 20 घंटे वीकली काम कर सकते हो to pay your bills only. Fees आप घर से मंगानी पड़ती है, फीस कई बार यहाँ से भी निकल जाती है। अगर आपको अच्छा मनी मैनेजमेंट आता है, टाइम मैनेजमेंट आता है और आप फाइनेंशियल्स अच्छे से मैनेज कर लोगे, अपने you know expenses manage कर लोगे, अपनी नीड्स पे ज्यादा ध्यान दोगे, वांट्स पे नहीं, क्योंकि वांट्स तो भाई बहुत ज्यादा है। डॉज चैलेंजर ले लो, चाहे आप मस्टैंग ले लो, चाहे कुछ भी ले लो, you know खरीद यहाँ पे कुछ भी सकते हो, क्योंकि जीरो परसेंट पे काफी चीजें बहुत अच्छी अच्छी मिल जाती हैं। लोन लेना यहाँ पे बहुत ही आसान है, लेकिन बात आती है अफोर्ड करने की। जब आप अफोर्ड कर पाओ तो ही वो चीज लेना, खरीद तो कोई भी सकता है यहाँ पे जीरो डाउन पेमेंट पे आपको कुछ भी मिल जाएगा और बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। जस्ट नेक्स्ट डे आप CANADA आओगे इंडिया से, तभी आपको मिल जाएगा, आप जो मर्जी खरीद लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। इसके बाद मैं बता देता हूँ आपको खुलवाना है अपना सिन नंबर के बाद अपना जीआईसी अकाउंट खुलवाना है, अपना जैसे आपने 5.5 लैक्स भरे हुए हैं वहाँ पे तो आपको वो 2000 आपको मिल जाएँगे। पहले तो आप कैश लेके आओगे ताकि आपको you know ज़्यादा दिक्कत ना हो रेंट भरने में या कुछ भी करने में। और उसके बाद आपको 2000 एक्स्ट्रा मनी मिलेगा आपके अकाउंट में। If you want to you know if you want that in your student advantage plan और स्टूडेंट एडवांटेज बैंकिंग वो आपके डेबिट कार्ड में आ जाएगा। नहीं तो आप उसको सेविंग्स में भी रख सकते हो ताकि you know आपका वो अलग से पड़ा रहे और फ़ीस के लिए आपको मदद हो जाए उसमें, है ना? तो इसके बाद एक्सपेक्टेशंस किसी से भी नहीं रखनी है भाई, अपने आप डिपेंडेंट रहना है। यहाँ सब काम खुद करने पड़ते हैं आपको you know चम्मच धोने से लेके आपको कपड़े धोने तक, खाना बनाने तक सब आना चाहिए, सब आपको मैनेज करना आना चाहिए टाइम मैनेज करना आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे असाइनमेंट्स होते हैं you know classes होती हैं और जॉब्स होती हैं और ग्रोसरीज होती हैं, खाना बनाना, कपड़े धोना क्लीनिंग करना इवन काफ़ी लोग होते हैं इवन ट्वेल्थ के जो ट्वेल्थ के बाद जो स्टूडेंट्स आते हैं, उन्होंने कुछ भी नहीं किया होता अपने घर में कभी भी। तो you know एक दिक्कत होती है, मेरे को भी थोड़ी बहुत हुई थी, लेकिन I am used to of it now और यही चीज़ें हैं जो आपको समझ के आनी पड़ेंगी, इनके बिना आपका you know गुजारा नहीं होगा। अगर आप ये चीज़ें समझ के नहीं आओगे तो यहाँ पे आके you know बहुत दिक्कत हो जाएगी। और एक रियलिटी है जो ग्राउंड लेवल पे मैं बता देता हूँ। तो जो रियलिटी है वो ये है कि यहाँ पे you are going to be really very alone यहाँ पे आपको बहुत अलोन फील होने वाला है, जैसे कि आपको कोई खुशी हुई है, कोई गम हुई है, कोई गम हुआ है, क्या एक परेशानी है, आपकी एक दिन सुन लेगा कोई, दो दिन सुन लेगा, तीन दिन सुन लेगा, भाई चौथे दिन वो कहेगा कि इसका तो रोज का है यार, मेरे को तो अपना काम करना है, अपने पैसे कमाने हैं, अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है, अपनी कार खरीदनी है, अपना घर खरीदना है, तो वो उसमें फिर से लग जाएगा और आपको सपोर्ट नहीं करेगा, आपकी सुनेगा नहीं चौथे दिन। मतलब यहाँ पे भी मैं ऐसा नहीं कह रहा कि आपकी फैमिली नहीं बनेगी, आपके फ्रेंड्स नहीं बनेंगे, बनेंगे आपके फ्रेंड्स, लेकिन सब अपनी लाइफ में बिजी होते हैं, सब अपने पैसे कमाने में बिजी होते हैं, तो वो ज्यादा ध्यान नहीं दे पाते जितना आपकी फैमिली देती है। इंडिया में तो ऐसा होता था कि घर वाले ही इतने हो जाते थे, फैमिली वाले इतने हो जाते थे कि बाहर वालों की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। लेकिन यहाँ पे कोई भी नहीं होता, यहाँ पे बाहर वालों की ही जरूरत पड़ती है। घर वाले बहुत कम होते हैं, होते भी हैं तो पीआर के बाद ही आएँगे, अभी तो नहीं आ सकते। जब तक हम स्टडी परमिट पे हैं स्ट्रगल चलता रहेगा, स्ट्रगल करना है और लाइफ जीनी है अच्छे से। ऐसा नहीं है कि हाँ बिल्कुल ही अलोन रहने लग जाना है, डिप्रेस रहने लग जाना है। दोस्त बना रहे हैं अच्छे अच्छे, कॉलेज जाना है और इंजॉय भी करना है लाइफ को, काम भी करना है और फीस भी निकालनी है। सो, यही थी मेरी आज की वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। एक कोशिश रही आज की वीडियो में आपको सब फीलिंग्स बताने की, सब सजेशन देने की कि हाँ आप कैसे अपनी लाइफ को यहाँ पे बेटर कर पाओ, किस हद तक, है ना, कुछ हद तक। सो, अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। आई you know think कि हाँ मेरी वीडियो से आपको कुछ लिंक लिंक्ड हो रहे हो आप, या कुछ आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही है, या कॉरलेट कर पा रहे हो आप, रेलेवेंट लग रही है। तो यही थी मेरी आज की वीडियो। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी तो make sure click like and subscribe to my channel for more videos like this. Thank you so much for watching. Bye bye, love love Bhavuk, peace out. And if you need any help just DM me on my Instagram handle. My Instagram goes by bhavuk.canada and uh, my YouTube channel goes by daydreamerbhavuk. कहीं भी आप कमेंट डाउन कर दो, मैं ज़रूर आपकी हद से हद तक हेल्प करने की कोशिश करूंगा, जहां तक हो पाई वहां तक। Thank you so much for watching. Bye bye, peace out.